इंडेक्स में होने जा रहे हैं कुछ बेहतरीन बदलाव। क्या बदलाव हो रहे हैं और इनकी डिटेल्स क्या है, तैयार है हमारे साथ वरुण ये सब कुछ बताने के लिए। वरुण बताइए।
ओके अनिल जी तो एमएससीआई इंडेक्स में जो बदलाव है ये कल से लागू हो जाएँगे। इसके जो you know पहले ही बताया दिया गया था कि क्या बदलाव होने वाले हैं, लेकिन इसकी जो इफेक्टिव डेट है वो कल से है। तो चार स्टॉक जो है जिनको एमएससीआई स्टैंडर्ड इंडेक्स में शामिल किया जाएगा, एक स्टॉक जो है जिसको बाहर किया जाएगा। जो चार स्टॉक शामिल होने वाले हैं उसमें Adani power, AU small finance bank, JSPL और टाटा एलेक्सी शामिल है। जो बाहर हो रहा है वो है एचडीएफसी एएमसी और इसके चलते देखिए काफी सारा इनफ्लोज या आउटफ्लोज हो सकते हैं। एडिशंस के चलते जितने भी स्टॉक्स है उनमें करीब करीब 10 से 20 करोड़ के आसपास के इनफ्लोज जो है वो हो सकते हैं। डॉलर की बात कर रहा हूं मैं। और एचडीएफसी एएमसी में करीब साढ़े आठ करोड़ डॉलर के आसपास के आउटफ्लोज जो है वो हो सकते हैं। सिर्फ एमएससीआई स्टैंडर्ड इंडेक्स नहीं बल्कि स्मॉल कैप इंडेक्स में भी अगर आप देखेंगे तो चवालीस स्टॉक्स है जिनको जोड़ा गया है और चौदह स्टॉक्स है जिनको बाहर का रास्ता दिखाया गया है। जिनको जोड़ा गया है उसमें PCBL, PB Fintech, Raymond, Varroc engineering, Bharat dynamics, CE Infosystem, JK paper जैसे स्टॉक शामिल है। जिनको डिलीट किया गया है उनमें Bajaj consumers, L N T tech, NLC India, Solara active, Varun beverages जैसे काउंटर शामिल है जिनको स्मॉल कैप इंडेक्स से बाहर किया गया है। नो डाउट इसमें काफी कुछ ऐसा है कि जिनको दूसरे इंडेक्स में जोड़ा गया है इसके लिए यहाँ से बाहर किया गया है। तो काफी सारे एडजस्टमेंट है और इन एडजस्टमेंट्स के चलते ही काफी सारे वेटेज में भी बदलाव होने वाला है। आप देखिए रिलायंस का वेट बढ़ेगा तो करीब तैंतीस चौंतीस करोड़ के आसपास के इन्फ्लोज आ सकते हैं। Sun Pharma, Godrej consumer, United Spirits, ICICI Lombard, Page Industries, ये वो तमाम काउंटर्स हैं जिनके वेटेज में बढ़ोतरी हुई है और इसके चलते इनफ्लोज इन काउंटर्स में आ सकते हैं, लेकिन वेट घटा, घटाया गया है। Bharti Airtel, Adani green, NTPC, Vedanta, Maruti, Hindalco, तो ये सब काउंटर्स हैं जिनमें करीब 10 से 20 करोड़ डॉलर के आसपास के आउटफ्लोज जो है वो हो सकते हैं। तो इन स्टॉक्स पर नजर रखेगा जहां पे वेटेज का एडजस्टमेंट होने वाला है। तो ये बदलाव जो है वो कल से लागू होंगे। इसके चलते काफी सारे इनफ्लोज या आउटफ्लोज जो है इन सभी स्टॉक्स में देखे जा सकते हैं।
तो आज सेकेंड हाफ में एक्सपेक्ट कर सकते हैं action.
सेकेंड हाफ में होगा, हाँ, Most probably after two o'clock ये होता है, हमने जनरली देखा है।
यूजुअली हम देखते हैं दो से तीन सबसे एक्टिव पीरियड रहता है, पर देखते हैं कुछ काउंटर्स इंटरेस्टिंगली कुछ स्टॉक्स जहां पर खरीदारी होनी है वो इस समय कमजोर ट्रेड कर रहे हैं, तो देखते हैं वहां पर क्या वापस से रिवर्सल आता है या नहीं।
हाँ।
बट फिलहाल ये है आपके लिए एमएससीआई के बड़े बदलाव जहां पर आपको रखनी है नजर। शुक्रिया वरुण ये डिटेल्स शेयर करने के लिए।